नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं बाजार के अंदर जिस तरीके का मोमेंटम देख रहे हैं। देखिए, अगर मैं बात करूं फ्राइडे की तो लगभग पंद्रह हज़ार एक सौ तिरसठ के आसपास आपको निफ्टी क्लोज होती हुई दिखाई दी है, हल्की गिरावट देखने को मिल रही थी। तो काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट अनाउंस हुए थे आफ्टर मार्केट। तो आफ्टर मार्केट जो है काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट अनाउंस, अनाउंस हुए थे। तो उसके बाद में क्या है कि अब उनकी चाल जो है आज हमें बाजार के अंदर देखने को मिलेगी। इसी तरीके से काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट अनाउंस हुए थे सैटरडे को। अब सैटरडे को मार्केट क्लोज रहता है तो उनकी भी आज चाल जो है, उनके अंदर भी आज हम लोगों को बड़ा रिएक्शन जो है बाजार के अंदर देखने को मिलने वाला है। इसी तरीके से काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट जो है आज अनाउंस होने हैं। तो आज काफ़ी बड़ा जो है ये डे होने वाला है, काफ़ी एक्शन पैक डे होने वाला है। जिस तरीके से अब तक आपने बाजार के अंदर हलचल देखी है, ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए हैं काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर, तो इसी तरीके से आज भी आपको बड़ा बदलाव बाजार के अंदर देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों, इंडेक्स के लिहाज से समझने की कोशिश करते हैं। तो Nifty 50 के अंदर हम लोगों को जो क्लोजिंग देखने को मिली थी दस पॉइंट नेगेटिव, यानी कि पंद्रह हज़ार एक सौ तिरसठ के आसपास जो आपको बंद होता हुआ दिखाई दिया था। इसी तरीके से अगर बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो उसके अंदर हम लोगों को हल्की पॉजिटिव देखने को मिल रही थी। अब बात करते हैं जापान के इंडेक्स की, तो लगभग तीन सौ सैंतीस पॉइंट की तेज़ी के साथ में लगभग उनतीस हज़ार आठ सौ सत्तावन के आसपास आपको अभी दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें एस एंड पी 500 की, तो उसके अंदर भी हम लोगों को तेज़ी देखने को मिल रही है, अट्ठारह पॉइंट की तेज़ी इस समय दिखा रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें लंदन के स्टॉक एक्सचेंज की, तो एफ टी एस सी हंड्रेड की, तो इसके अंदर भी हम लोगों को आज के दिन तेज़ी देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं फ्यूचर्स में किस तरीके का ट्रेड जो है दिखाई दे रहा है। तो निफ्टी की बात करते हैं तो पंद्रह हज़ार दो सौ पच्चीस के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, लगभग सोलह पॉइंट की तेज़ी के साथ में। इसी तरीके से अगर सेंसेक्स की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोगों को हल्की तेज़ी देखने को मिल रही है। एस एंड पी 500 की बात करते हैं तो तीन हज़ार नौ सौ बयालीस और ग्यारह पॉइंट की तेज़ी इसके अंदर भी हम लोगों को दिखाई दे रही है। एफ टी एस सी हंड्रेड की बात करते हैं तो उन्नीस पॉइंट की तेज़ी के साथ में छः हज़ार पाँच सौ सतहत्तर पे आपको ये इस समय दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं जापान के इंडेक्स की, तो लगभग उनतीस हज़ार आठ सौ तिरालीस पॉइंट के आसपास आपको दिखाई दे रहा है, दो सौ पॉइंट से ज़्यादा की तेज़ी इसके अंदर बनती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं करेंसी की, तो करेंसी के अंदर U S D I N R तो बहत्तर पॉइंट इकसठ पे इस समय आपको दिखाई दे रहा है, इसके अंदर भी हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रही है। और अगर बात करें यूरो की, तो यूरो के अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। G B P I N R इसके अंदर भी मजबूती देखने को मिल रही है। यूरो यू एस डी इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। कह सकते हैं कि जितने भी सेगमेंट हैं करेंसी के, उनके अंदर आज हम लोगों को पॉजिटिवनेस देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं कमोडिटीज़ की, तो कमोडिटीज़ में क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल के अंदर हम लोगों को उछाल देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें ब्रेंट ऑयल की, तो ब्रेंट ऑयल के अंदर भी हम लोगों को हल्का उछाल देखने को मिल रहा है। गोल्ड की बात करें तो गोल्ड के अंदर भी इस समय जो है हम लोगों को हरियाली आती हुई दिखाई दे रही है।
नेचुरल गैस नेचुरल गैस के अंदर भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम आपने पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन से देखा है। तो अब देखिए, अगर आज की बात करें तो आज भी आपको इसके अंदर मजबूती ही देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें सिल्वर की, तो सिल्वर के अंदर भी आज हमें मजबूती देखने को मिल रही है। इंडेक्स के लिहाज से समझने की कोशिश करते हैं तो सेंसेक्स के अंदर हम लोगों को मजबूती देखने को मिली थी फ्राइडे के दिन। इसी तरीके से निफ्टी के अंदर हम लोगों को फ्लैट कारोबार होता हुआ नजर आया था। यूएसडी आईएनआर के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी। निफ्टी बैंक आपको ग्रीन में बंद होता हुआ दिखाई दिया था, तीन सौ छप्पन पॉइंट की तेजी देखने को मिली थी। इसी तरीके से अगर निफ्टी मिड कैप हंड्रेड की बात करें तो इसके अंदर हम लोगों को हल्की गिरावट यानी कि सत्तावन पॉइंट के आसपास गिरावट देखने को मिली थी। निफ्टी स्मॉल कैप के अंदर हम लोगों को तेजी देखने को मिली थी। अब बढ़ने वाले शेयर्स कौन से थे? लगभग सात सौ एक शेयर्स के अंदर हम लोगों को तेजी देखने को मिली थी। इसी तरीके से अगर गिरावट वाले शेयर्स की बात करें तो लगभग नौ सौ इकतीस शेयर्स के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी। अब दोस्तों बात करते हैं सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस किस तरीके की रही थी। तो निफ्टी बैंक जो है तेज रहा था। निफ्टी बैंक के अंदर हम लोगों को लगभग एक परसेंट की आसपास जो है तेजी देखने को मिली थी। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिली थी। निफ्टी पीएसयू बैंक इसके अंदर भी हम लोगों को तेजी देखने को मिली थी। निफ्टी आईटी भी तेज रहा था। निफ्टी रियल्टी देखिए फ्लैट आपको कारोबार करता हुआ नजर आया था। इसी तरीके से निफ्टी ऑटो के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी और निफ्टी मीडिया गिरने वाला सेक्टर रहा था। निफ्टी एनर्जी इसके अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी। निफ्टी फार्मा के अंदर लगभग एक दशमलव एक एक परसेंट के आसपास नेगेटिव आपको देखने को मिल रहा है, तो गिरावट देखने को मिली थी। निफ्टी एफएमसीजी इसके अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास। निफ्टी मेटल सबसे ज़्यादा गिरने वाला सेक्टर रहा, लगभग एक दशमलव सात जीरो परसेंट के आसपास आपको इसके अंदर गिरावट देखने को मिली थी। अब बात करें कैश की, तो कैश की स्थिति किस तरीके से देखने को मिल रही है। तो अगर बारह फरवरी की बात करते हैं तो फ्राइडे की यानी कि, तो बारह फरवरी में लगभग सैंतीस करोड़ रुपए के आसपास जो है बिकवाली हुई थी एफ आई के द्वारा। ग्यारह फरवरी में हम लोगों को खरीदारी देखने को मिली थी लगभग नौ सौ चवालीस करोड़ के आसपास। आप देख पा रहे हैं कि जिस तरीके से हम लोगों ने अब तक देखा है एफ आई एस की तरफ से बराबर आपको खरीदारी ही देखने को मिल रही है। लगभग दो फरवरी एक फरवरी से आपको लगातार इसके अंदर खरीदारी देखने को मिल रही है। अप एंड डाउन का सिलसिला लगातार इसके अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर बात करें डी I S की, तो डी I S की तरफ से किस तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही है, तो बारह फरवरी में लगभग पाँच सौ सत्तानवे करोड़ रुपए के आसपास बिकवाली देखने को मिली थी। इसी तरीके से अगर देखें तो ग्यारह फरवरी के दिन भी हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिली थी, बिकवाली देखने को मिली थी। दस फरवरी में बिकवाली हुई लगभग दो हज़ार करोड़ से ऊपर। नौ फरवरी में भी बिकवाली, बिकवाली देखने को मिली थी। इसी तरीके से लगातार आप देख सकते हैं कि आपको डी I S की तरफ से जो है माल सेल करते हुए नजर आ रहे हैं और एफ I S लगातार माल खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। अगर फ्राइडे के सेशन को देखेंगे तो एफ I S की तरफ से भी हम लोगों को ओवरऑल जो है गिरावट देखने को मिली थी। तो आज क्या क्या बदलाव आपको बाजार के अंदर देखने को मिलेंगे, सबसे पहले बात करने वाले हैं ऊर्जा ग्लोबल के शेयर के बारे में, क्योंकि इसके क्यू थ्री के नंबर्स आए थे। तो अब नंबर्स के बाद में हम लोगों को किस तरीके का रिएक्शन देखने को मिलने वाला है। सात रुपये पचासी पैसे के आसपास स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी, तो अब प्रॉफिट के अंदर गिरावट हो चुकी है और स्टॉक्स के अंदर आप जानते हैं कि जिस तरीके की चाल अब तक हमें इसके अंदर देखने को मिली है, तो ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बराबर बनते हुए नजर आए हैं। काफ़ी अहम मानकर चल रहे थे कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को तेजी देखने को मिलेगी, तो ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न इसके अंदर आपको आज के दिन जो है देखने को मिलने वाले हैं। दिलीप बिल्डकॉन, इसके अंदर भी आपको आज बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है। जिस तरीके की गिरावट अब तक देखने को मिल रही है, तो नतीजे आए थे, नतीजों के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी, प्रॉफिट गिरता हुआ नजर आया था। तो लगभग पाँच सौ इक्कीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पाँच दिन पहले अगर बात करें तो लगभग चार सौ तिरासी रुपये के आसपास लो बनाता हुआ नजर आ रहा था। वहाँ से लेकर अब तक अच्छी खासी रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो बड़ी हलचल के लिए तैयार रहें। अगली कंपनी है ONGC। तो इस कंपनी के अंदर भी आज हमको बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसके भी नतीजे डिक्लेयर हुए थे। तो नतीजों के अंदर नेट प्रॉफिट में हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी। लगभग 97 के आसपास आपको इस समय स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको जरूर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं। अगला शेयर है दोस्तों अमर राजा बैटरी। इसके अंदर भी आज आपको बड़ा एक्शन देखने को मिलने वाला है, क्योंकि रिजल्ट आए थे, रिजल्ट के अंदर हम लोगों को पॉजिटिव रुझान देखने को मिला था। तो लगभग नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको बड़ा एक्शन इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलने वाला है। आपको जो है ये जितने भी सारे स्टॉक जिनके अंदर हम लोगों को पॉजिटिव रुझान देखने को मिल रहे हैं, वे अपने रडार पर रख लेने चाहिए, क्योंकि इनके अंदर जो है एक बड़ा एक्शन आपको होता हुआ नजर आएगा। हो सकता है कि ये स्टॉक्स आपको और भी ऊपर जाते हुए नजर आए। इस स्टॉक्स के अंदर भी आपको बड़ी हलचल आज के दिन देखने को मिलने वाली है। दो हफ्ते पहले ही जिस तरह की खबर आई थी कि लक्स के दामों के अंदर हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिल रही, तब से अच्छा खासा मोमेंटम हमने स्टॉक्स के अंदर देखा है। अभी अठारह सौ तीस रुपये के आसपास स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर पाँच दिन पहले की बात करें तो लगभग सोलह सौ उनासी रुपये के आसपास आपको देखने को मिल रहा था। वहाँ से लेकर अब तक आठ परसेंट दौड़ चुका है। इसी तरीके से अगर बात करें पिछला एक महीना भी काफ़ी शानदार हमें दिखाई दे रहा है। लगभग सोलह सौ बीस रुपये के लेवल से अब तक बारह परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न बन चुके हैं। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरह की ये कंपनी मानी जाती है, बराबर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। दो हज़ार पंद्रह के अंदर ये स्टॉक्स आया था एनएसई बीएसई के अंदर, तब से अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर बराबर देखने को मिल चुका है। तो इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। अगला स्टॉक्स है जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस। तो ये कंपनी भी आज चर्चाओं में रहने वाली है, क्योंकि क्यू थ्री के नंबर्स जिस तरीके से आए थे नेट प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिली थी, तो जिसकी वजह से अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों अगली कंपनी है Indiabulls Housing Finance. ये भी आज रडार पर आप रख सकते हैं, क्योंकि क्या है कि 5000 करोड़ का फंड रेजिंग की खबरें जिस तरीके से बाजार के अंदर चल रही हैं, तो इस स्टॉक्स के अंदर भी हम लोगों को बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है। बट अगर बात करें इसके नतीजों के बारे में तो हम लोगों को डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली थी। तो ये स्टॉक्स भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि एक बड़ी हलचल, बड़ा एक्शन आपको स्टॉक्स के अंदर आता हुआ नजर आने वाला है। दोस्तों बात करें अगर अगली कंपनी के बारे में तो भेल फ्यूचर एंड ऑप्शन में आज बैन है, तो इसी तरीके से आज आपको इस स्टॉक्स के अंदर भी बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी सेल यानी कि steel authority of India limited. देखिए ये कंपनी भी आज जो है फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर हम लोगों को बैन दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं आपको इस स्टॉक्स के अंदर भी एक बड़ी हलचल जो है देखने को मिल सकती है। दोस्तों आज के दिन आपको Jet Airways के अंदर भी जो है बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है, क्योंकि कंपनी आज पेश कर रही है अपने क्वार्टर थर्ड के नतीजे। तो अगर फ्राइडे के सेशन को देखने की कोशिश करेंगे तो आपको तेज़ी देखने को मिली थी। इसी तरीके से लगातार स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को सर्किट पे सर्किट लगातार लगते हुए नजर आ रहे थे ऊपर की तरफ। तो ये स्टॉक्स भी आप अपने रडार पर रखकर चल सकते हैं, क्योंकि पिछहत्तर रुपये के आसपास हुआ करता था मात्र एक महीने पहले, तब से लेकर अब तक हमने अच्छा खासा मोमेंटम इस कंपनी के अंदर देखा है।
तो पूरे वीक के अंदर बड़ी हलचल आपको देखने को मिलने वाली है, क्योंकि काफ़ी सारी खबरें जिस तरीके से आई थी बाजार बंद होने के बाद में फ्राइडे के दिन और सैटरडे के दिन जो है काफ़ी सारी खबरें हमने देखी हैं, तो उस वजह से बाजार के अंदर अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। जिस तरीके से आरबीआई के द्वारा गोल्ड मोनेटाइजेशंस को लेकर खबरें निकल के आ रही थी, तो इसी तरीके से आज बैंकों के अंदर भी अच्छा खासा रुझान आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों अगर आप Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर फिलहाल ऑफर चल रहा है, फ्री में Demat Account ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.